कैसे आप लोग के कई रेट सारे कमेंट यह आ रहे थे कि सर मुझे अभी ऑफर चल रहे हैं जिसे कि आप लोग जानते हो यह मैजन पर फ्लिपकार्ट पर उन उफर्स में कुछ लैपटॉप जिन पर अच्छा ऑफर भी है उसमें से कौन सा मैं लूँ ऐसा कई लोग पूछ र आपका बिल्कुल भी सिविल इंजिनिंग में आप स्टार्ट कर रहे हो कैरियर अभी और आपके पास बजट बिल्कुल भी नहीं है जैसे कि आप जॉप में हो या फ्रेशर हो आप तो मुझे सबसे बेस्ट जो लैपटॉप लगा जिसमें आप सॉफ्टरे जागा नहीं च इसका मतलब है कि इसकी स्पीड अच्छी रहेगी नो डाउट बस इसमें ग्राफिक्स एक्स्ट्रा नहीं है कि वह इंट्रिगेटेड है इसलिए यह आपको थोड़े से चीफ रेट में मिल रहा है प्लस यह जरूरी है कि हाँ आपके पास लैपटॉप नहीं है आपको स्ट 12GB SSD है जो कि सीविल इंजिनिंग के सॉफ्टरे से में मस्ट है मुलाब कमपलसरी है कि SSD RAM चाहिए और 8GB RAM है इसमें तो यह बहुत अच्छी चीज़ दिखी मुझे और इसके साथ साथ इसका जो प्राइज है ऑफर में भी है इसमें आपको बता सकता हूं कि अपने सीविल इं दोस्तों यह सबसची चीज़ का है कि इसके 4 इस्टार है इसके रिव्यू भी काफी अच्छे है मैंने इतने पढ़े है अभी तक में इसके रिव्यू और कंफिकेशन मैंने पूरा स्टड़ी किया ता इसका जो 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 चाहिए एनमेडिया का ग्राफिस कार है जो कि काफी तो हो जाएगा और उनली 50,000,90,90 पर मिल रहा है इसलिए यह ज्यादा अच्छा है क्योंकि है तो एक्च्छल में यह 71 का और दूसरे टाइम हम अगर देखता हूं मैं इसको लबक 65 कम मिलता रहता है कम से कम तो आपका काफी पैसा बच रहा है तो यह लैप्टॉप भी आप को डिसक्रिशन वाक्स में देदे रहा हूं आप देख लो और अपका बजट थोड़ा सा और हाई है अगर आप को意घन के इस इंप एपिटторииज अगर आपके पास बज़ट्यस इतिन है उसंे सहील लेना अगर थोड़ा सा ज्यादा है तो आपशको ले लो गे तो यहां पर है आइसा नेट्रों का है यह गेमिंग 맵टलाय यह लेट है उसके लिए है इसमें SSD bukan और HDD भी है और 8GB ये भी है और Graphics Card भी है यहाँ पे तो ये बहुत ही बहतरीन है थोड़ा से इसका budget जाता है अगर आपको budget ठीक है तो आप इसको ले सकते हो इसका configuration overall बहुत ही बहतरीन है तो ये मैं बोल सकता हूँ कि ये आपके लिए अच्छा रहेगा तो इसको भी आप आके देख लो कि भाई ठीक है मैं जो recommend कर रहा हूँ इन सब में civil engineering के लिए सारे software चल जाएंग इसकी guarantee देता हूँ बाखी आपको अपना budget देख रहा है एक और laptop मैं recommend करूँग आपको जो मुझे ठीक लगा जो सबसे best है ओभी मैं आपको बता दूँगा जो सबसे best मुझे लगा ओभी मैं बता दूँगा बट जितने मुझे अच्छे लगे मैं आज नेट पे बैटा था तो मैंने सारे offers देखे कि offer में कौन से अच्छे मिल रहे है तो ये laptop है friends और ये laptop में मुझे क्या अच्छा लगा एक तो SSD तो no doubt SSD में होता है NVMe SSD ये जो NVMe SSD होता है सबसे बहत्रीन SSD होता है ये 16 times of normal SSD Java speed होती है 16 times higher than another SSD मलब कि SSD के दो टाइप्स होते है उसमें से NVMe वाला सबसे बहत्रीन टाइप होता है तो इसलिए इस laptop को मैंने आपको share करना चाहाँ कि ठीक है 4GB graphics card है 16GB RAM है 16GB RAM है ये सबसे बहत्रीन चीज़ है 16GB RAM इस price में केवल इसी laptop में ओलेबल है बाकि किसी laptop में इस price में 16GB RAM आपको नहीं मिलेगा तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर बहुत अच्छी लगी इसलिए मैं इसको भी आपको recommend करूँगा आप इसको पढ़ सकते हैं उसके configurations पढ़ सकते हो प्लस मैंने review जिसके 4 star या 4 के ऊपर थे हो उन ही को prefer किया है इसका घाय 3.9 दे रहा है बट ये laptop का जो ये 16GB RAM है ये आपको इस price में किसी भी दूसरे laptop में नहीं मिलेगा इसलिए मैं बोल सकता हूँ कि ये laptop भी काफी best है इसके बाद एक laptop यहाँ पर ये और इसको मैं आपको दिखा देता हूँ आरे के सारे जो हैं जो civil engineering के software एक्सेस कर सको वही laptop मैंने यहाँ पर लिष्ट किये हूए तो ये एसर का ही है और क्या बोलते है इसमें 67,000 का ही है तो वह अच्छा लैप्टॉप है इसमें कुछ configuration आपके लिएस है बाकी जैसे की 4GB इसमें क्या बोलते है वह है अच्छा लैप्टॉप है इसमें गेमिंग लैप्टॉप है तो ग्राफिस के सारे काम इसमें बहुत इसली हो जाएंगे तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है प्लस इसका मॉडल बहुत ही सेक्सी है देख सकते हो इसका मॉडल के ना पहत्रीन है मुझे सारे एट लैप्टॉप में आपको दिखा रहा हूँ एट में सबसे ज्यादा पसंद मुझे यह लैप्टॉप आया उसका रिजन सबसे बड़ा रिजन तो HP है दूसरा रिजन इसका जो मॉडल है बाकि यह कंफ्रिगेशन तो वही है जो नॉर्मल के हैं लेक 4G भी ग्राफिस कार्ड है इसका 8GB RAM है और SSD है पांसो बार है यह जरूर यहाद रखना है कि हाप SSD पांसो बार है तो आपको स्टोरेज के लिए आपको अलग से हार्डिक्स इन फ्यूचर खरीदनी पड़ेगी इसमें पूरा काम नहीं हो पाता है जिसे मेरा भी जो लेप्टाप इसमें मैं चला रहा हूँ उसके लिए भी मैं अलग से क्या बलते हाटिक्स खरीदा हूँ तो आपको भी हार्डिक्स future खरीदनी पड़ेगी but speed में आपको guarantee साथ बहुत सकता हूँ इतनी smooth speed होगी चाहे जो software डाल तो इसके configuration भी मैंने पढ़े बहतरी laptop यह है इस budget में पूरे पूरा मैंने Amazon सर्च किया उसके बाद मैं आपको यह रीटर दिखा रहा हूँ इसके बाद एक और है जो तो होड़ा सा कॉस्ट्ली है कॉपी और यह laptop है यह इसका यहां पर यह SSD भी है और HDD भी है थोड़ा से कॉस्ट्ली है तो अगर आपका budget है इस में तो देख लेना और यहां पर साथ ही साथ इसका जो प्रोसेसर हो गए रहे सब AMD का लेटेस्ट जो हमारा प्रोसेसर है तो डेफिनेटली बहुत अच्छी बात है और अप्ग्रेट कर सकते हो 32GB तक इन फ्यूचर रहम बढ़ा सकते हो आप यह बहुत अच्छी चीज है स्टोरेज का कोई ब्रॉलम नहीं क्योंकि 1GB हार्डिक्स है और SSD भी है और 256 तो बहुत है इसमें स्टोरेज का तो यह काफी अच्छा है इसमें कूलिंग सिस्टम भी बहुत अच्छी है दिया हुआ तो हीट नहीं करेगा यह सब सब से बड़ा एडवांटेज है तो आप इ एक और लेप्टॉप है जो मुझे ठीक लगा वो लेप्टॉप यह है गाइस लेप्टॉप है और मैं इसको दिखा देता आपको अगर आपका 60 के प्रॉक्स बजट है और आपको हार्डिक्स भी चाहिए और SSD भी चाहिए तो यह आपके लिए सबसे बहुत है इसको मैंने क क्योंकि सबसे बड़ी बात कि इसका यहां पर क्या बोलते है रेटिंग इसका फाइफ है और दूसरी चीज़ यह 83 का लेप्टॉप मुझे यह लगा इस बजट में और सबसे बहत्री मुझे लेप्टॉप यह लगा जो मैंने आपको बता दिया है एच्पी का एच्पी पै इसलिए आप देख लो है अगर आपका बजट है तो बैसे बहतर है अब कोई सब्सक्राइब ब Do यह जितने लास्मेंची में से में आपको चूह है कई क्योकर मैं जानता हु़ यहां सबसे आइज और दो पाई है इस सब्हख से इस से साफ्प्रेज सवन वो तो software सीखना है तो वो इसको prefer कर सकता है बाकी को SSD वाले ही RAM लेना है और 4GB आपका graphics card लेना ही लेना है तभी आपका काम हो पाएगा तो definitely आपको यह अच्छा लगा होगा तो आज मुझे कई कमेंट आ रहे थे तो मैं अभी office है तो मैंने सुचे चलो एक वीडियो बना देता तो आज आपका structure का वीडियो नहीं आपया कल आपका structure का वीडियो आएगा same timing में तब तक आप इसको देख सकते हो इसको check कर सकते हो क्या क्या इसमें कर सकते हैं सारे laptop बहुत ही बहतरीन है